प्यारे दोस्तों, हम सीख रहे हैं सिंपल प्रेजेंट टेंस। हमने सिंपल प्रेजेंट टेंस के सेंटेंसेस सीख लिए हैं, उसके बाद उसके निगेटिव्स बनाना सीख लिए हैं, वर्बल क्वेश्चंस सीख लिए हैं, उसके बाद में डब्ल्यू एच क्वेश्चंस भी हमने सीख लिया है और हमें अब ऑब्जेक्ट के बारे में सीखना है, जिसमें हमने इसके पहले के वीडियो में ऑब्जेक्ट के बारे में जानकारी हासिल की है। मैंने बताया था दो तरीके के ऑब्जेक्ट्स होते हैं, देखते हैं वो ऑब्जेक्ट्स कौन-कौन से होते हैं। जैसे हमारे सेंटेंस का जो स्ट्रक्चर होता है, subject plus V one plus object plus complement full stop. इसको हम और ज़्यादा सिंपल प्रेजेंट टेंस के लाइट में देखेंगे तो यहाँ पर सब्जेक्ट प्लस डू और डज ये हेल्पिंग वर्ब रहेंगे दो, फिर मेन वर्ब, फिर ऑब्जेक्ट और कॉम्प्लीमेंट फुल स्टॉप। हम जब वर्बल क्वेश्चन बनाते हैं तब हम डू, डज, डू या डज ये दोनों में से एक पहले लेते हैं, फिर हम सब्जेक्ट को लेते हैं, सब्जेक्ट, फिर हम वर्ब को लेते हैं, फिर ऑब्जेक्ट और फिर कॉम्प्लीमेंट और क्वेश्चन मार्क। जब हम डब्ल्यू एच क्वेश्चंस बनाते हैं तब W H word plus do और डज, ये डू और डज यहाँ पर कंपलसरी है। नॉट अगर हम यहाँ लेते हैं डू और डज के बाद तो निगेटिव सेंटेंस बन जाता है। Plus subject plus first form of the verb plus object plus complement full stop. मैं यहाँ पर नॉट लेकर भी लिख कर दे देती हूँ। ये हो गया हमारा सिंपल प्रेजेंट टेंस कंप्लीट। अगर सेंटेंस में हमारे हेल्पिंग वर्ब नहीं होता तो हम नॉट नहीं ले सकते। मेरे पहले अपलोड किए हुए वीडियोस में इनकी जानकारी है, वो मराठी लैंग्वेज में है। व्यूवर्स की रिक्वेस्ट है कि मैं हिंदी में बात करूं, इसीलिए मैं हिंदी का इस्तेमाल कर रही हूँ। अभी हम देखेंगे एग्जाम्पल के थ्रू ऑब्जेक्ट कैसे पहचानते हैं सेंटेंस में और दो ऑब्जेक्ट कौन से होते हैं। तो ऑब्जेक्ट जानने के लिए पहले मैं एक सेंटेंस लिखती हूँ। He gives me a pen. वो मुझे एक पेन देता है। ये सेंटेंस में जब हम जानते हैं जो हमारा मेन वर्ब होता है, मेन वर्ब, वर्ब उसको हम जब व्हाट ये क्वेश्चन करते हैं और हुम ये क्वेश्चन करते हैं तो ये दोनों के आंसर जो भी होते हैं उनको हम ऑब्जेक्ट कहते हैं। सेंटेंस, अभी पर्टिकुलर इस सेंटेंस की बात चल रही है, तो इस सेंटेंस में हम इस वर्ब को हम जानते हैं, मेन वर्ब्स जो एक्शन वर्ब्स होते हैं जिनके द्वारा हमें एक्शन का पता चलता है और टाइम का भी पता चलता है, उसे हम वर्ब कहते हैं सेंटेंस में। तो ये हमको पता है कि ये वर्ब है। अब गिव्स देता है, व्हाट गिव्स, तो अगर आप क्वेश्चन करेंगे व्हाट गिव्स तो आपको जवाब मिल जाएगा पेन। और जब आप ये क्वेश्चन करोगे होम गिव्स तो आपको जवाब मिला मिलेगा मी। ये भी ऑब्जेक्ट है। अब ऑब्जेक्ट दो ऑब्जेक्ट है, तो आप जो देख रहे हो एक जो ऑब्जेक्ट है वो हमारे पर्सनल प्रोनाउन में से है, उसका से ऑब्जेक्टिव केस है। ऑब्जेक्ट की जगह पर आने की वजह से प्रोनाउन का केस बदल जाता है। जैसे हमने सब्जेक्ट प्रोनाउंस देखे हैं, यहाँ पर बताती हूँ। Subject pronouns I, we, you, they, he, she और इट, ये सात सब्जेक्ट प्रोनाउंस है। सब्जेक्ट की जगह पर आते हैं, ये हु होते हैं, हु कौन। वो आपको हु ये क्वेश्चन पूछे तो हमें सब्जेक्ट प्रोनाउंस मिलेंगे या फिर नाउन जो भी होगा वो मिलेगा। अभी ऑब्जेक्ट प्रोनाउंस कौन से होते हैं, जैसे आई के लिए ऑब्जेक्ट प्रोनाउन हो गया मी, वी के लिए हो गया अस, यू के लिए यू। ये अच्छा हो गया, यू के लिए कोई चेंज नहीं है और सिंपल होता है। दे के लिए देम, ही के लिए हिम, शी के लिए हर और इट के लिए भी सेम है। हमें पांच प्रोनाउंस के सेकंड सॉरी ऑब्जेक्टिव फॉर्म्स को याद करना, समझ के लेना, ध्यान रखना होगा। आई का ऑब्जेक्टिव फॉर्म मी है, वी का अस है, दे का देम है, ही का हिम है और शी का हर है। ये हम जब प्रैक्टिस करते हैं सेंटेंस बनाने की लिखने की, पढ़ने की, तब हमको ये आसानी से ध्यान में रह जाता है। इसके लिए कोई दिक्कत नहीं है कि मैं कैसे अब इसे याद रखूँ। एक प्रैक्टिस ही आपको परफेक्ट बनाने वाली है। तो जब हम पर्सनल प्रोनाउंस को ऑब्जेक्ट के तौर पर देखते हैं सेंटेंस में, तब हम उसको बोलते हैं indirect object. Indirect object. और आपने देखा है अभी हमने जब वर्ब को क्वेश्चन किया तो indirect object हुम ये क्वेश्चन करने से आपको मिल जाएगा। और what direct object जो मिलता है, जो direct object होता है वो व्हाट ये क्वेश्चन करने से मिल जाता है। जैसे थिंग्स, कोई भी चीज़ों से रिलेटेड जो ऑब्जेक्ट होता है वो direct object होता है सेंटेंस में, और पर्सनल प्रोनाउन या नाउन से रिलेटेड होता है। यानी हमें हुम क्वेश्चन पूछना है और अगर हमें कोई वर्ड मिल रहा है एज अ आंसर उस सेंटेंस में तो वो indirect object होता है। अभी और एक सेंटेंस देखते हैं। दे टोल्ड, सॉरी हम सिंपल प्रेजेंट टेंस में हैं अभी फ़िलहाल, ऐसे कुछ नहीं, कोई भी टेंस में हम बना सकते हैं। दे टेल, हम यहाँ पे सफिक्स भी नहीं ऐड करेंगे। अच्छा चलो मैं इसे गलत ही कर देती हूँ। They tell her a story, the story या अ स्टोरी, कोई भी बात नहीं। वे एक स्टोरी उसको कहते हैं, बताते हैं। अभी यहाँ पर हम देखेंगे हुम किसे कहते हैं, किसे बताते हैं, तो जवाब मिलता है हर। तो ये हमारा indirect object है। और क्या बताते हैं, क्या सुनाते हैं, क्या कहते हैं, तो वो हो गया है direct object. इस तरह से तो एक ऑब्जेक्ट होगा या दो ऑब्जेक्ट होंगे सेंटेंस में। और हमने ये भी देखा है कि सेंटेंस में ऑब्जेक्ट नहीं भी होगा। अभी हमको अगले वीडियो में वॉइस चेंज करना है। अभी जो भी हम सेंटेंसेस ले रहे हैं वो है एक्टिव वॉइस में। वो आपको मैं बहुत आसान है, उसमें कोई भी ऐसी परेशान होने की बात नहीं है कि मैं कैसे सीखूँगी। जैसे जैसे स्टेप वाइज चल रहा है आप उसी तरह से आगे बढ़ते रहिए। चलो और एक सेंटेंस लेते हैं जिसमें ऑब्जेक्ट है। Meena writes a letter, Meena writes a letter. ये हमें पता है कि राइट ये वर्ब है। व्हाट राइट्स अ लेटर, तो ये है ऑब्जेक्ट। अब व्हाट का जवाब मिला, ये direct object है। हुम राइट्स किसे लिखती है वो यहाँ पर नहीं है, तो इस सेंटेंस में हम बोलेंगे एक ही ऑब्जेक्ट है। अगर सेंटेंस इस तरह से होता, Meena writes them a letter, या फिर Meena writes Zain a letter. ये सेंटेंस हम चेंज कर कर भी लिख सकते हैं। यहाँ पर Meena writes a letter to Zain, अगर नाउन रहा तो हम टू लगा सकते हैं, या फिर Meena writes a letter to them, इस तरह से। उसमें कोई भी, अ, इंटरचेंज होंगे ऑब्जेक्ट्स तो उसमें थोड़ा सा चेंज आएगा, लेकिन मीनिंग में बिल्कुल भी फ़र्क नहीं पड़ता है। हमें पता है राइट्स ये वर्ब है, होम राइट्स देम, ये हो गया indirect object. What writes a letter, ये हो गया direct object. Meena writes Zain, whom writes किसे लिखती है, ये है indirect object. जो नाउन या प्रोनाउन को बताता है वो indirect object, और जो थिंग को बताता है वो direct object. आप ऐसे ही सेंटेंस की प्रैक्टिस करो, टेक्स्ट बुक में से ऐसे सेंटेंस निकालो, उसको पहचानो सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट को, जैसे कि ही सब्जेक्ट है इस सेंटेंस में, इस सेंटेंस में मीना, इस सेंटेंस में दे। तो आपकी प्रैक्टिस आपको आगे की जो ग्रामर पार्ट्स है वो, अ, लर्न करने में काफ़ी हेल्पफुल होंगे। So practice the sentences whenever you will get time for English language learning, and stay home, stay safe.